हम जानते हैं कि जब भी हम कोई व्यापार या काम धंधा करते हैं या कोई प्रोजेक्ट पूरा करना चाहते हैं तो हमारे पास साधन सीमित होते हैं, परंतु हमें अनेक प्रतिबंधों या शर्तों का ध्यान रखना होता है और इन सभी के बावजूद हम खर्चा कम से कम करना चाहते हैं और अधिक से अधिक लाभ कमाना चाहते हैं। यदि कोई व्यक्ति किसी वस्तु का उत्पादन करता है तो वह चाहता है कि प्रयोग में आने वाली सभी मशीनें क्षमता के अनुसार काम करें, परंतु उसे लाभ अधिक से अधिक हो। यदि कोई व्यक्ति किसी सामग्री का सप्लाई करता है तो वह चाहता है कि परिवहन में कम से कम लागत आए। कोई व्यक्ति अपने बचाए हुए धन को निवेश करना चाहता है तो उसके पास कई योजनाएँ होती हैं। Bank deposit, post office scheme, company deposit scheme इत्यादि। इनमें किसी में उसको लाभ अधिक है तो सुरक्षा कम, और किसी में सुरक्षा अधिक है तो लाभ कम, और कई बार समय का भी प्रतिबंध होता है। परंतु वो चाहता यही है कि उसके निवेश किए हुए धन पर उसे अधिक से अधिक लाभ प्राप्त हो या ब्याज प्राप्त हो। आइए निवेश से संबंधित एक समस्या पर विचार करें और उसे रैखिक प्रोग्रामन विधि द्वारा हल करें। समस्या है, एक व्यक्ति अपनी बचत में से तीस हजार रुपए तक एक वर्ष वाली निश्चित अवधि जमा योजनाओं में निवेश करना चाहता है। उसके सामने दो योजनाएँ हैं, एक रिजर्व बैंक बॉन्ड्स जिन पर आठ प्रतिशत वार्षिक और दूसरी निश्चित अवधि जमा योजना जिस पर दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज देय है। सुरक्षा तथा अन्य लाभों को विचारने के बाद वह निर्णय लेता है कि वह बॉन्ड्स में कम से कम छह हजार रुपये तथा निश्चित अवधि जमा में अधिक से अधिक बारह हजार रुपये निवेश करेगा। वह यह भी चाहता है कि बॉन्ड्स में निश्चित अवधि जमा के बराबर या अधिक धन निवेश किया जाए। रैखिक प्रोग्रामन द्वारा ज्ञात कीजिए कि वो दोनों में कितना कितना धन जमा करे जिससे उसे अधिक से अधिक ब्याज मिले। रैखिक प्रोग्रामन विधि द्वारा हल करना हम सीख चुके हैं। इस विधि में सबसे पहले हम समस्या को सूत्रबद्ध करते हैं। मानते हैं कि निवेश किया धन बॉन्ड्स में बराबर x रुपए है तथा निश्चित अवधि जमा में निवेश किया धन बराबर y रुपए है। इस प्रकार दिए प्रतिबंधों के अनुसार x तथा y दोनों ही शून्य से बड़े या बराबर हैं। बॉन्ड्स में जमा राशि 6000 के बराबर या उससे बड़ा है, यानी x बड़ा या बराबर 6000 के।
निश्चित अवधि जमा में राशि बारह हज़ार से कम या उसके बराबर, अर्थात y कम या बराबर बारह हज़ार के। बॉन्ड्स में जमा राशि निश्चित में जमा राशि से बराबर या उससे ज़्यादा, यानी x बड़ा या बराबर y के, तथा x जमा y कम या बराबर तीस हज़ार रुपए के। इस प्रकार हमें प्रतिबंधों का एक निकाय प्राप्त हुआ और आइए अब हम इसका आलेख द्वारा हल प्राप्त करते हैं। पहले दो प्रतिबंध को देखते हैं आलेख पर। X बड़ा या बराबर शून्य के तथा y बड़ा या बराबर शून्य के, यानी इससे यह स्पष्ट है कि इस निकाय का हल इस निर्देशांक तल के पहले चतुर्थांश में ही सीमित होगा, x बड़ा या बराबर शून्य के तथा y बड़ा या बराबर शून्य के। अगला प्रतिबंध है x बड़ा या बराबर छह हजार रुपए के। इसका आलेख प्राप्त करने के लिए हम समीकरण x बराबर छह हजार रुपए का आलेख बनाते हैं, जो कि एक सरल रेखा होगी और y अक्ष के समांतर होगी। अब x बड़ा या बराबर छह हजार रुपए के इस प्रतिबंध को जो अर्धतल संतुष्ट करती है वह यह हिस्सा है और इसे हम इस प्रकार छायांकित करते हैं। अगला प्रतिबंध है y कम या बराबर बारह हजार के। इसका हल क्षेत्र प्राप्त करने के लिए हम समीकरण y बराबर बारह हजार का आलेख बनाएँगे, जो कि एक सरल रेखा होगी और वो x अक्ष के समांतर होगी। प्रतिबंध y कम या बराबर बारह हजार का अर्धतल प्राप्त करने के लिए हम देखते हैं यह वाला हिस्सा संतुष्ट करता है इस प्रतिबंध को, इसे हम इस प्रकार छायांकित करते हैं। अगला प्रतिबंध है x बड़ा या बराबर y के। उसके लिए हम समीकरण x बराबर y का आलेख बनाएँगे, जो कि एक सरल रेखा होगी। बिंदु प्राप्त है हमें जब x दस हजार तो y भी दस हजार, जब x बीस हजार तो y भी बीस हजार। हम ये सरल रेखा बनाते हैं।
जो कि मूल बिंदु से गुजरती है। प्रतिबंध x बड़ा या बराबर को जो अर्धतल संतुष्ट करता है वो यह वाला हिस्सा है, उसे हम छायांकित करेंगे। अब आखिरी प्रतिबंध लेते हैं x जमा y कम या बराबर तीस हजार के। इसका आलेख बनाने के लिए हम समीकरण x जमा y बराबर तीस हजार का आलेख बनाएंगे, जो कि एक सरल रेखा होगी। उसके लिए हमें बिंदु प्राप्त होते हैं शून्य, तीस हजार, तीस हजार, शून्य। इन दो बिंदुओं से हमें सरल रेखा प्राप्त होती है। समीकरण x जमा y बराबर तीस हजार के। इसे हम काले पेन से बनाते थे क्योंकि सारे मूल रेखाएं हमारे काले रंग से बनी हैं। अब प्रतिबंध x जमा y कम या बराबर तीस हजार के लिए जो अर्धतल होगा उसके लिए हम मूल बिंदु का जांच करते हैं। हम देखते हैं मूल बिंदु जिस अर्धतल में है वो इस प्रतिबंध को सत्यापित करती है, यानी यह वाला अर्धतल हम छायांकित करेंगे। इस प्रकार इन सभी हल क्षेत्रों से हमें एक सर्वनिष्ठ हल क्षेत्र प्राप्त होता है, जो है A, B, C, D, E। ये एक पंचभुज है जो सभी हल क्षेत्रों में सर्वनिष्ठ है और इसकी भुजाएं भी सम्मिलित हैं इस हल क्षेत्र में। अब हमें x तथा y के ऐसे मान चाहिए ताकि हमें ब्याज अधिक से अधिक प्राप्त हो, यानी निवेश किए हुए धन पर अधिक से अधिक लाभ प्राप्त हो। बॉन्ड्स पर जमा राशि थी x रुपए, उस पर आठ प्रतिशत वार्षिक दर के दर से ब्याज प्राप्त होगा आठ एक्स बटा सौ तथा निश्चित अवधि में जमा राशि थी y रुपए, उस पर दस प्रतिशत वार्षिक दर से ब्याज प्राप्त होगा दस वाई बटा सौ।
यानी उद्देश्य फलन हुआ आठ एक्स बटा सौ जमा दस वाई बटा सौ। हम इसका मान बराबर z ले लेते हैं। अब हमें x तथा y के ऐसे मान चाहिए ताकि z का मान अधिक से अधिक हो। इस z के मान को प्राप्त करने के लिए हम कोणीय विधि या शीर्ष बिंदु विधि का प्रयोग करते हैं। एक बार फिर हम सर्वनिष्ठ हल क्षेत्र को देखते हैं। यह एक पंचभुज है जिसके शीर्ष हैं A छः हजार शून्य, बी छः हजार छः हजार, सी बारह हजार दस हजार, डी अठारह हजार बारह हजार तथा ई तीस हजार शून्य। अब इन्हें हम उद्देश्य फलन में रखकर देखते हैं कि x तथा y के किस मान के लिए z का मान अधिकतम होता है। पहले शीर्ष को लेते हैं A, जिसके बिंदु हैं छह हजार शून्य। हम उद्देश्य फलन में रखकर देखते हैं z का मान बराबर आता है चार सौ अस्सी रुपये, यानी ब्याज चार सौ अस्सी रुपये आते हैं। दूसरा शीर्ष बिंदु है छह हजार छह हजार, यानी बॉन्ड्स में यदि यदि छह हजार रुपये जमा किए जाएं और निश्चित अवधि में भी छह हजार रुपये जमा किए जाएं तो इन्हें उद्देश्य फलन में रखने पर हमें z का मान प्राप्त, प्राप्त होता है एक हजार अस्सी रुपये। तीसरा शीर्ष बिंदु C है बारह हजार बारह हजार, यानी बॉन्ड्स में जमा राशि बारह हजार तथा निश्चित अवधि में भी जमा राशि बारह हजार। उद्देश्य फलन में रखने पर हम पाते हैं z का मान आता है दो हजार एक सौ साठ रुपये। चौथा शीर्ष बिंदु है D, यानी बॉन्ड्स में यदि जमा राशि रखी जाए अठारह हजार रुपये तथा निश्चित अवधि में बारह हजार रुपये रखे जाएं तो उद्देश्य फलन का मान आता है दो हजार छह सौ चालीस रुपये, यानी ब्याज आता है दो हजार छह सौ चालीस रुपये। पांचवा शीर्ष बिंदु है ई, यानी यदि बॉन्ड्स में तीस हजार रुपये रखे जाएं और निश्चित अवधि में कोई भी राशि ना रखी जाए तो उद्देश्य फलन का मान आता है दो हजार चार सौ रुपये, यानी चौबीस सौ रुपये। इस प्रकार हम देखते हैं कि जब बॉन्ड्स में अठारह हजार रुपये रखे जाएं तथा निश्चित अवधि जमा योजना में बारह हजार रुपये रखे जाएं तो व्यक्ति को अधिक से अधिक लाभ प्राप्त होता है, यानी दो हजार छह सौ चालीस रुपये। सभी शर्तों को मंजूर करते हुए उसे अधिक से अधिक लाभ प्राप्त हो रहा है।
यानी व्यक्ति को अधिक से अधिक तभी लाभ होगा जब वो बॉन्ड्स में अठारह हज़ार रुपये जमा करेगा तथा निश्चित अवधि योजना में बारह हज़ार रुपये जमा करेगा। जैसा कि मैंने पहले बताया था कि रैखिक प्रोग्रामन विधि एक नया विषय है जिसका अध्ययन सबसे पहले दूसरे विश्व युद्ध में दुश्मन को अधिक से अधिक हानि पहुँचाने के लिए तथा परिवहन में कम से कम खर्चा रखने के लिए शुरू हुआ था। आइए परिवहन से संबंधित एक समस्या को पर विचार करें और उसका हल रैखिक प्रोग्रामन विधि द्वारा प्राप्त करें। समस्या है, चीनी के एक थोक व्यापारी के दो गोदाम हैं ए तथा बी, जिनमें क्रमशः 30 तथा 20 बोरियों का स्टॉक है। उसे तीन दुकानदारों पी, क्यू तथा आर से क्रमशः 10, 15 तथा 25 बोरियों के ऑर्डर प्राप्त होते हैं। परिवहन पर प्रति बोरी व्यय निम्न प्रकार है। गोदाम ए से दुकान पी, क्यू तथा आर पर प्रति बोरी व्यय है चालीस रुपए, बीस रुपए तथा बीस रुपए। इसी तरह से गोदाम बी से प्रति बोरी व्यय है क्रमशः दुकान पी, क्यू, आर तक पहुँचाने के लिए बीस रुपए, साठ रुपए तथा चालीस रुपए। ज्ञात कीजिए कि व्यापारी दुकानदारों को बोरियाँ किस प्रकार परिवहन करे ताकि खर्च कम से कम हो। आइए सबसे पहले इस समस्या को इस रेखा चित्र द्वारा समझें। इस रेखा चित्र में यह गोदाम ए है जहाँ पे 30 बोरियाँ हैं तथा यह गोदाम बी है जहाँ पर 20 बोरियाँ हैं। यह दुकानें पी, क्यू तथा आर हैं जिन्होंने क्रमशः 10 बोरियाँ, 15 बोरियाँ तथा 25 बोरियों का ऑर्डर दिया है। माना गोदाम ए से दुकान पी को एक्स बोरियाँ जाती हैं तो गोदाम बी से दुकान पी को 10 घटा एक्स बोरियाँ जाएँगी। गोदाम ए से गोदाम क्यू को यदि वाई बोरियाँ जाती हैं तो गोदाम बी से दुकानदार क्यू को 15 घटा वाई बोरियाँ जाएँगी। अब गोदाम ए में रह गए हैं 30 घटा एक्स घटा वाई बोरियाँ, जो कि दुकानदार आर को जाएँगी, और गोदाम बी से दुकानदार आर को 20 घटा 10 घटा एक्स जमा पंद्रह घटा y बोरियाँ जाएँगी, जो कि बराबर है घटा पाँच जमा x जमा y के बराबर, और ये बनकर मिलकर बनेंगी 25 बोरियाँ जो कि दुकानदार आर को जा रही हैं। हम जानते हैं कि बोरियों की संख्या ऋणात्मक या भिन्नात्मक नहीं हो सकती हैं। इस प्रकार प्रतिबंध हुए x बड़ा या बराबर शून्य के, y बड़ा या बराबर शून्य के, 10 घटा x बड़ा या बराबर शून्य के, 15 घटा y बड़ा या बराबर शून्य के, 30 घटा x घटा y बड़ा या बराबर शून्य के तथा घटा पाँच जमा x जमा y बड़ा या बराबर शून्य के। अर्थात प्रतिबंध एक बार फिर देख लीजिए, x बड़ा या बराबर शून्य के, y बड़ा या बराबर शून्य के, 10 घटा x बड़ा या बराबर शून्य के या x कम या बराबर 10 के, 15 घटा y बड़ा या बराबर शून्य के या y कम या बराबर 15 के, 30 घटा x घटा y बड़ा या बराबर शून्य के या x जमा y कम या बराबर 30 के तथा घटा पाँच जमा x जमा y बड़ा या बराबर शून्य के या x जमा y बड़ा या बराबर पाँच के। अब इन प्रतिबंधों के निकाय का हम आलेख द्वारा हल प्राप्त करेंगे। पहले दो प्रतिबंध से यह स्पष्ट है कि निकाय का हल निर्देशांक तल के पहले चतुर्थांश में होगा, यानी जब x बड़ा या बराबर शून्य के है तो यह वाला अंश छायांकित होगा, y बड़ा या बराबर शून्य के तो ये वाला अंश छायांकित होगा, यानी निर्देशांक तल के पहले चतुर्थांश में हमारा हल क्षेत्र प्राप्त होगा। अगले दो प्रतिबंध हैं x कम या बराबर 10 के तथा y कम या बराबर 15 के। इनका हल क्षेत्र प्राप्त करने के लिए हम समीकरण x बराबर 10 तथा y बराबर 15 के लिए सरल रेखाएँ प्राप्त करते हैं। X बराबर 10 के लिए जो सरल रेखा है वो y, y अक्ष के समांतर होगा, y बराबर 15 के लिए जो सरल रेखा है वो x अक्ष के समांतर होगा। इस प्रकार पहला प्रतिबंध x कम या बराबर 10 के लिए यह छायांकित क्षेत्र प्राप्त हुआ। अगला प्रतिबंध y कम या बराबर 15 के लिए छायांकित क्षेत्र यह होगा।
अगला प्रतिबंध है x जमा y कम या बराबर तीस के। इसके लिए x जमा y बराबर तीस का हम आलेख बनाएँगे, जो कि एक सरल रेखा होगी। बिंदु हमारे पास है शून्य, तीस तथा तीस, शून्य। इन दो बिंदुओं से हमें सरल रेखा प्राप्त होती है। प्रतिबंध x जमा y कम या बराबर तीस के लिए यह वाला क्षेत्र हम छायांकित करेंगे। आखिरी प्रतिबंध है x जमा y बड़ा या बराबर पाँच के। इसके लिए हम समीकरण x जमा y बराबर पाँच का आलेख बनाएँगे, जो कि एक सरल रेखा होगी। बिंदु है शून्य पाँच पाँच शून्य। इन दो बिंदुओं से हमें सरल रेखा प्राप्त होती है। अब x जमा y बड़ा या बराबर पाँच के लिए हम यह वाला क्षेत्र छायांकित करेंगे। इस प्रकार इन सभी हल क्षेत्रों में हमें सर्वनिष्ठ हल क्षेत्र ये पंचभुज प्राप्त होता है, जिसे हम A, B, C, D, E का नाम देते हैं और इस पंचभुज की भुजाएँ भी इस हल क्षेत्र में सम्मिलित हैं। अब हमें x तथा y के ऐसे मान चाहिए ताकि दुकानदार या व्यापारी को गोदाम से दुकानों में परिवहन करने में बोरियों को कम से कम लागत आए। उसके लिए हम उद्देश्य फलन ज्ञात करते हैं। अभी तक हमने यह निर्धारित किया कि गोदाम ए तथा बी से दुकान पी, क्यू तथा आर में कितनी संख्या में बोरियाँ जाएँगी, उनके परिवहन में कितना खर्च आएगा, उसके लिए हमारे पास यह तालिका है।
गोदाम ए से परिवहन पर व्यय प्रति बोरी क्रमशः दुकान पी क्यू आर के लिए है चालीस रुपये, बीस रुपये तथा बीस रुपये। गोदाम बी से दुकान पी क्यू आर तक परिवहन पर व्यय प्रति बोरी क्रमशः है बीस रुपये, साठ रुपये, चालीस रुपये। इसे इस रेखा चित्र द्वारा समझते हैं, यानी गोदाम ए से दुकान पी को जाने वाली एक्स बोरियों पर खर्चा आएगा एक्स गुणा चालीस। गोदाम ए से दुकान क्यू को जाने वाली वाई बोरियों पर खर्चा आएगा वाई गुणा बीस रुपए तथा दुकान आर को गोदाम ए से जाने वाली बोरियों पर खर्चा आएगा तीस घटा एक्स घटा वाई गुणा बीस रुपए। इसी तरह से गोदाम बी से दुकान पी को जाने वाली 10 घटा एक्स बोरियों पर खर्चा आएगा 10 घटा एक्स गुणा बीस रुपए। गोदाम बी से क्यू तक परिवहन करने के लिए खर्चा आएगा 15 घटा वाई गुणा साठ रुपए तथा दुकान आर तक परिवहन करने के लिए खर्चा आएगा घटा पाँच जमा एक्स जमा वाई गुणा चालीस रुपए। और इन सभी पर कुल व्यय इन सभी का योग होगा, यानी चालीस एक्स जमा बीस वाई जमा छः सौ घटा बीस एक्स घटा बीस वाई जमा दो सौ घटा बीस एक्स जमा नौ सौ घटा साठ वाई घटा दो सौ जमा चालीस एक्स जमा चालीस वाई। और इन सभी का योग बनता है चालीस एक्स घटा बीस वाई जमा पंद्रह सौ। और इसे ही हम उद्देश्य फलन लेते हैं और इसका मान बराबर z लेते हैं। अब हमें x तथा y के ऐसे मान चाहिए ताकि z का मान कम से कम हो, यानी लागत कम से कम आए। उसके लिए हम कोणीय विधि या शीर्ष बिंदु विधि का प्रयोग करते हैं और उद्देश्य फलन पर रखकर z का मान ज्ञात करते हैं कि किस x तथा y के मान के लिए z का मान कम से कम होगा। एक बार फिर हम सर्वनिष्ठ हल क्षेत्र को देखते हैं। यह एक पंचभुज है और इसके शीर्ष हैं शून्य पाँच, शून्य पंद्रह, दस, पंद्रह, दस, शून्य तथा पाँच, शून्य। X तथा y के इन मानों को हम उद्देश्य फलन में रख करके z का मान प्राप्त करते हैं। जब शीर्ष है शून्य पाँच तो उद्देश्य फलन का मान आता है चौदह सौ रुपये। जब शीर्ष है शून्य पंद्रह, यानी गोदाम ए से दुकान पी को शून्य बोरियाँ जाती हैं तथा दुकान क्यू को पंद्रह बोरियाँ जाती हैं तो उद्देश्य फलन का मान आता है बारह सौ रुपये। जब शीर्ष है दस पंद्रह, यानी गोदाम ए से दुकान पी को दस बोरियाँ जाती हैं तथा दुकान क्यू को पंद्रह बोरियाँ जाती हैं तो परिवहन पर लागत आता है सोलह सौ रुपये। अगला शीर्ष है दस शून्य, यानी जब गोदाम ए से दुकान पी को दस बोरियाँ जाती हैं और दुकान क्यू को कोई भी बोरियाँ नहीं जाती, यानी शून्य बोरियाँ जाती हैं तो परिवहन पर लागत है उन्नीस सौ रुपये। और आखिरी शीर्ष है पाँच शून्य, इसे हम उद्देश्य फलन पर रखने पर हम z का मान प्राप्त करते हैं सत्रह सौ रुपये। यानी हम देखते हैं इन सभी शीर्ष से जब z x का मान शून्य है तथा y का मान पंद्रह है तो उद्देश्य फलन का मान कम से कम बारह सौ रुपये है। यानी जब गोदाम ए से दुकान पी को शून्य बोरियाँ जाती हैं, दुकान क्यू को पंद्रह बोरियाँ जाती हैं तथा दुकान आर को भी पंद्रह बोरियाँ जाती हैं, क्योंकि गोदाम ए में तीस बोरियाँ हैं तो व्यापारी को परिवहन पर कम से कम लागत आता है, यानी उसे सिर्फ बारह सौ रुपये खर्च करने होते हैं। इस प्रकार z का मान उसे कम से कम प्राप्त होता है, यानी x तथा y के अभिष्ट मान है x बराबर शून्य तथा y बराबर पंद्रह। ध्यान दीजिए कि हमारा उद्देश्य फलन है 40x घटा 20y जमा 1500 बराबर हमने इसको z माना। इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं 40x घटा 20y बराबर z एक या 4x घटा 2y बराबर z2, यानी 1500 से x तथा y के मान पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, परंतु यदि हमें परिवहन पर व्यय प्राप्त करना है तो वह व्यय हमें उद्देश्य फलन से ही प्राप्त होगा, यानी 40x जमा घटा 20y जमा 1500 बराबर z के। इन सभी उदाहरणों से आज हमने सीखा कि रैखिक प्रोगामन विधि द्वारा हम किसी भी व्यापार या काम धंधे में कम से कम खर्च कर अधिक से अधिक लाभ किस प्रकार कमा सकते हैं।